स्वागत है दोस्तों आपका हमारे YouTube channel Nivesh tips में। दोस्तों SBI के अंदर वैसे तो बहुत सारे म्यूचुअल फंड चलाए जाते हैं, लेकिन SBI का सबसे बेस्ट म्यूचुअल फंड माना जाता है SBI bluechip fund को। SBI blue chip एक ऐसा फंड है जिसने जब से ये शुरू हुआ है तब से लेकर आज तक 16.48% के रिटर्न्स प्रोवाइड कराए हैं। ऑल टाइम रिटर्न अगर ये 16.48% के इस फंड ने दिए हैं तो हम आगे आने वाले टाइम में भी एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि ये हमें आगे आने वाले टाइम में भी लगभग 16% के आसपास के रिटर्न्स प्रोवाइड करा कर दे सकता है। अगर हमें 16% के रिटर्न मिलते रहें तो ये फंड दोस्तों हमें FD RD से लगभग 2.5 गुने के आसपास रिटर्न प्रोवाइड करा रहा है। अगर हम इसके 5 साल के रिटर्न की बात करें तो 5 साल में भी इसने 16.15% के रिटर्न्स दिए हैं। पिछले 3 साल में भी इसने 19.68% के रिटर्न्स दिए हैं। पिछले 1 साल में इसने 23.38% के रिटर्न्स दिए हैं। इवन पिछले 6 मंथ में भी इस फंड ने 12.58% के रिटर्न्स प्रोवाइड कराए हैं। SBI का ये fund SBI blue chip direct plan है। जैसा इसका नाम है वैसे ही दोस्तों इस फंड के मैनेजर इस फंड में जो भी पैसे इकट्ठे होते हैं उन पैसे को ब्लू चिप कंपनीज के अंदर इन्वेस्ट करते हैं, जैसे SBI, L&T, HDFC bank, ICICI bank, Reliance industry, TCS, Infosys, HCL technology जैसी दिग्गज कंपनीज के अंदर ही सिर्फ इस फंड के पैसे को निवेश किया जाता है। अब आप इस फंड के अंदर दोस्तों ऑनलाइन घर बैठे खुद से निवेश कर सकते हैं या आप ऑफिशियल वेबसाइट से भी निवेश कर सकते हैं, बैंक के थ्रू भी निवेश कर सकते हैं या किसी एजेंट के थ्रू भी कर सकते हैं। लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि जब भी आप किसी म्यूचुअल फंड के अंदर पैसा निवेश करें तो खुद से निवेश करें, यानी कि आप डायरेक्ट निवेश करें। उससे बेनिफिट ये होता है कि जो एजेंट को जाने वाला कमीशन है वो नहीं जाता और फंड की ग्रोथ का पूरा पूरा हिस्सा या पूरा पूरा लाभ सिर्फ और सिर्फ आप ही को मिलता है। तो आइए जानते हैं दोस्तों कि किस तरह से हम कर सकते हैं इसके अंदर निवेश। आप ग्रो के थ्रू या ज़ीरोधा के थ्रू इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। दोनों के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल हैं। किसी भी तरह का कोई ब्रोकरेज चार्ज ग्रो या ज़ीरोधा नहीं करता है। इवन ग्रो के अंदर आप फ्री में अकाउंट ओपन करके निवेश कर सकते हैं और ज़ीरोधा के अंदर आपको 250 प्लस GST का चार्ज लगता है अकाउंट ओपनिंग का वन टाइम। उसके अलावा दोस्तों इसमें किसी भी तरह का कोई चार्ज नहीं होता और आप अपने मोबाइल के थ्रू या लैपटॉप के थ्रू ऑनलाइन KYC done करने के बाद में डीमैट अकाउंट ओपन करें और फिर जितना चाहें आप उतना पैसा निवेश कर सकते हैं। वैसे दोस्तों किसी भी म्यूचुअल फंड के अंदर आप SIP या लमसम दोनों तरह से निवेश कर सकते हैं। SIP में क्या होता है कि हम छोटा छोटा निवेश 1000 रुपये, 1500 रुपये, 2000 रुपये निवेश करते हैं या उससे ज़्यादा अमाउंट निवेश करते हैं और उसके बाद हम फाइनली 2 साल, 10 साल, 4 साल बाद अपने पैसे को निकाल लेते हैं। इसी तरह से अगर हम बात करें दोस्तों लमसम इन्वेस्टमेंट की, तो लमसम इन्वेस्टमेंट आप एक बार करके छोड़ देते हैं और फिर कुछ समय के बाद में आप अपने पैसे को वापस निकाल लेते हैं। तो आइए जानते हैं दोस्तों कि अगर आप SBI के इस फंड के अंदर वन टाइम इन्वेस्टमेंट करके छोड़ देते हैं तो ये हमें कितना पैसा प्रोवाइड कराकर दे सकता है। मान लीजिए वैसे तो आप मिनिमम लमसम में 5,000 रुपये का निवेश इसके अंदर करके छोड़ सकते हैं और मैक्सिमम की कोई सीमा नहीं है, जितना चाहें आप निवेश करें। लेकिन मैं आपको एक आइडियल अमाउंट बता रहा हूँ। मान लीजिए आज आपके पास में 1 लाख रुपए हैं और आप 1 लाख रुपए को इन्वेस्ट करके इस फंड के अंदर छोड़ना चाहते हैं। और इसके अलावा दोस्तों किसी भी म्यूचुअल फंड के अंदर आप 1 साल के लिए, 2 साल के लिए, 5 साल के लिए या 10 साल के लिए निवेश कर सकते हैं या उससे ज़्यादा समय के लिए भी निवेश कर सकते हैं। तो अगर आपका व्यू बड़ा है और आप अपने बच्चों की हायर एजुकेशन या बच्चों की शादी या अपने रिटायरमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से आज 1 लाख रुपए का निवेश करके छोड़ना चाहते हैं तो मैं आपको अलग अलग टाइम पीरियड पर बता देता हूं कि अलग अलग टाइम पीरियड पर हमें कितना पैसा प्राप्त होगा। मान लीजिए अगर आप 5 साल के लिए इस फंड के अंदर निवेश करके छोड़ते हैं और ये हमें 16% का ही रिटर्न प्रोवाइड कराकर देता रहता है, तो हमारा 1 लाख रुपए बढ़कर अगले 5 सालों में 2,10,000 रुपये हो जाएगा। इसी तरह से अगर हम देखें दोस्तों 10 साल के टाइम पीरियड में, तो 10 साल के टाइम पीरियड में हमारा 1 लाख रुपए बढ़कर 4,41,000 रुपये हो जाएगा। अब दोस्तों 4,41,000 रुपये में से सिर्फ टैक्स का डिडक्शन होगा और फाइनल अमाउंट जो भी होगा वो हमारे अकाउंट में क्रेडिट हो जाएगा। इसी के साथ अगर हम बात करें दोस्तों 15 सालों की, तो 15 साल में 1 लाख रुपये हमारा बढ़कर 9,26,000 रुपये हो जाएगा, क्योंकि 8,26,000 रुपये के आसपास हमें 16% के हिसाब से एस्टिमेटेड रिटर्न्स मिल चुके होंगे। इसी तरह से अगर हम बात करें 20 साल की, तो 20 साल में हमारा 1 लाख रुपये बढ़कर 19,46,000 रुपये हो जाएगा। और 25 साल के टाइम पीरियड की अगर हम बात करें तो हमारा 1 लाख रुपए बढ़कर 40,87,424 रुपये हो जाएगा। और दोस्तों इसमें से सिर्फ और सिर्फ टैक्स का डिडक्शन होगा और फाइनल अमाउंट हमारे पास होगा। इसी तरह से अगर हम 30 साल की बात करें तो हमारा 1 लाख रुपए बढ़कर 85 लाख रुपए भी हो सकता है, अगर ये हमें 16% का रिटर्न दे दे और हम अपने इन्वेस्टमेंट को 30 साल तक ऐसे ही कंटिन्यू रखें। सो गाइज, आप अपने अकॉर्डिंग मंथली बेसिस पर भी निवेश कर सकते हैं या वन टाइम इन्वेस्टमेंट करके भी छोड़ सकते हैं, ये टोटली आपके ऊपर डिपेंड करता है। I hope आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर आप ऑनलाइन घर बैठे निवेश करना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, लिंक पर क्लिक करके आप ग्रो या ज़ीरोधा के थ्रू निवेश कर सकते हैं। धन्यवाद।